फ्रेंड्स, मैं नरेश चौकसे और आज के वीडियो में हम costreductiontechniques या costreductionmethods पे बात करने वाले हैं। आज के वीडियो में काफ़ी सारे पॉइंट्स पे हम डिस्कस करेंगे, बातें को सब आपको बताएंगे कि इन इन पॉइंट्स को इस तरह से किया जाए तो हमारी cost रिड्यूस हो सकती है। तो चलिए सबसे पहले समझते हैं cost क्या होती है। Cost एक अमाउंट होता है जो कि हम किसी प्रोडक्ट को मैन्युफैक्चर कर रहे हैं या किसी अपने कस्टमर को सर्विस डिलीवर कर रहे हैं, उसमें जो एक्सपेंस होते हैं, चाहे वो लेबर का एक्सपेंस हो, किसी मशीन का एक्सपेंस हो या मेंटेनेंस का एक्सपेंस हो, वो एक्सपेंस cost कहलाती है। उसी cost के बिहाफ पर ही कोई company जो होती है वो अपने प्रोडक्ट को सेल करती है, अपनी सर्विसेज को सेल करती है। वो cost किस तरह से कम की जाए ताकि हम अपनी प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ा प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ा सकें और अपने कस्टमर को जिनको हम सर्व कर रहे हैं, जिनकी रिक्वायरमेंट्स को हम फुलफ़िल कर रहे हैं, अपना हमारा प्रोडक्ट फुलफ़िल कर रहा है, उस प्रोडक्ट को हम कैसे कम cost में अपने प्रोडक्ट को डिलीवर कर सकते हैं, अपने एंड कंज्यूमर तक पहुंचा सकते हैं। तो चलिए कुछ पॉइंट्स देखते हैं, कुछ, कुछ पॉइंट्स हैं, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जिनके अगर हम कंट्रोल करते हैं या फिर उनको इम्प्लीमेंट करते हैं अपने मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी में या फिर सर्विसेज में, तो हम अपने cost को रिड्यूस कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारा सबसे पहला पॉइंट है डेवलप अ strategic plan. किसी भी काम को करने से पहले या फिर हम डेली रूटीन में किसी भी काम को करते हैं, या चाहे हम ऑफिस वर्क कर रहे हो या फिर एंटरप्रेन्योर हो या फिर एक स्टूडेंट हो या टीचर हो या कुछ भी हो, हम सबसे पहले एक प्लान डेवलप करते हैं। जैसे कि हमको कल कहीं जाना है या फिर कल कहीं एक टाइम पे पहुंचना है, तो हम आज नाइट में या अर्ली मॉर्निंग में ही अपना प्लान कर लेते हैं, हम इतने बजे निकलेंगे तो इतने बजे तक वहाँ पहुँच जाएंगे। हाँ, और उसमें हमारा ट्रांसपोर्ट भी होता है कि इतने बजे तक हम निकलेंगे, इसमें ट्रैफिक भी आएगा और इतने बजे तक हमको अपना रेडीनेस रखना है ताकि इस टाइम पे हम निकल पाएँ। तो इसी को strategic plan कहेंगे। Manufacturing industry में किसी भी टास्क या ऑपरेशन को परफॉर्म करने से पहले एक strategic plan डेवलप किया जाता है और उस प्लान को रेगुलर बेसिस पे review भी किया जाता है कि वो हमारा जो प्लान हमने किया है, जो प्लान डेवलप किया है, एक्चुअल में उसके अकॉर्डिंगली एग्जीक्यूशन हो रहा है या नहीं हो रहा है, या फिर उस प्लान में कहीं चेंजेस की ज़रूरत है या फिर कहीं इम्प्रोवाइज़ की ज़रूरत है। अगर हम इसको एक एग्जांपल से देखें तो जैसे हम कोई पार्ट डेवलप कर रहे हैं और डेवलपमेंट स्टार्ट करने से पहले हम उसमें होने वाले, यूज़ होने वाले रॉ मटेरियल्स, किस टाइप का रॉ material यूज़ होने वाला है, कौन सी उसमें प्रोसेस यूज़ होगी, कौन-कौन सा मैन पावर होगा, कितने स्किल्ड होंगे, कितने semi skilled, unskilled man power लगेंगे, कितनी क्वांटिटी में लगेंगे और किस टाइप के मार्केट को हम वो प्रोडक्ट, जो हम प्रोडक्ट डेवलप कर रहे हैं, किस टाइप के मार्केट को सर्व करने वाले हैं, किस एज लेवल ग्रुप को हम सर्व करने वाले हैं, चाहे वो स्टूडेंट्स के लिए अगर हम बुक्स, कॉपीज, पेन्स डेवलप कर रहे हैं, नोटबुक्स डेवलप कर रहे हैं, तो फिर वो स्टूडेंट्स के लिए रहेंगी, टीचर्स के लिए रहेंगी। अगर हम कोई ऐसा प्रोडक्ट डेवलप कर रहे हैं जो सीनियर सिटीजन के लिए, तो उन ऑडियंस को टारगेट करना, उसी के अकॉर्डिंगली हम प्रोडक्ट डेवलप करते हैं।
इसके साथ ही प्लान में हम अपने जो कॉम्पिटिटर्स हैं उनका भी ध्यान रखते हैं कि हमारे कितने मेजर कॉम्पिटिटर्स हैं जो हमको प्राइस में, प्रोडक्ट क्वालिटी में कम्पीट करते हैं। ये सारे ऑपरेशंस एज पर प्लान होंगे तो costreduction डेफिनेटली अचीव होगा ही होगा। और ये मान के चलिए कि प्रोडक्ट डेवलप करने से पहले अगर हम इसमें एक एजम्पशन देखें, अगर मान के चलिए कि हम प्रोडक्ट डेवलप करने से पहले मार्केट स्टडी नहीं करते हैं और अपने कंज्यूमर की नीड को भी नहीं समझते कि हमारे कंज्यूमर हमसे क्या चाहता है, क्या उसकी डिमांड है, उसको कैसे फुलफिल किया जाए, और हमने प्रोडक्ट डेवलप कर लिया, डेफिनेटली प्रोडक्ट तो डेवलप होगा ही, उसके लिए रॉ मटेरियल होगी, प्रोसेस होगी, एक्सपर्टाइज मैन पावर के थ्रू प्रोडक्ट डेवलप होगा, और हमने उसको मार्केट में लॉन्च भी कर दिया। लॉन्च तो कर दिया, लेकिन किस एज ग्रुप के लिए किया, किस मार्केट में किया। जैसे कि मान के चलिए हमने एक स्वेटर स्वेटर बनाया है, कोई एक न्यू स्वेटर जो, जो वहाँ पे सर्दियों के काम में आता है, और अगर हम उसको किसी ऐसी जगह पे सेल कर रहे हैं जहाँ पे गर्मियाँ बहुत होती हैं तो वो तो वेस्ट हो गया। इसीलिए मार्केट स्टडी करना, किस जगह, किस रीजन के लिए वो प्रोडक्ट हम डेवलप कर रहे हैं, ये सारा हमारा स्ट्रेटेजिक प्लान में आता है। तो इससे भी हमारा काफ़ी सारा एक्सपेंस बच जाता है, टाइम कंज्यूमिंग बच जाता है, काफ़ी सारी चीज़ होती है जो हमारी प्लान डेवलप करने से बच जाती हैं। चलिए हमारा नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट मेथड जो कि है improve logistic. Logistic means transport, simply transport. Logistic means transport. यहाँ ट्रांसपोर्ट दोनों ही वे में कंसिडरेबल होता है, चाहे रॉ मटेरियल या सेमी फिनिश गुड या फिनिश गुड हम अपने मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी में ला रहे हैं, या फिर जो फाइनल और असेंबल्ड और टेस्टेड प्रोडक्ट है वो अपने कस्टमर को डिलीवर कर रहे हैं। दोनों ही क्विक होना चाहिए, मतलब ऑन टाइम हो और सेफ वे में अपना प्रोडक्ट हमारे पास भी आए और अपना फाइनल प्रोडक्ट हम अपने कस्टमर को भी डिलीवर कर पाए। फॉर एग्जांपल अगर हम कहें किसी Supplier से सेमी फिनिश गुड आना है और अगर उसकी टाइमली डिलीवरी हमारे पास नहीं होती, हमारी मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी फैसिलिटी में नहीं आती, तो प्रोडक्ट cost बढ़ेगी। प्रोडक्ट cost की क्यों, किस लिए बढ़ेगी? क्योंकि लीड टाइम इंक्रीज़ हो जाएगा, मैन पावर हमारा आइडल बैठा रहेगा उस प्रोडक्ट की वजह से जो सेमी फाइनल फिनिश प्रोडक्ट आना है, और फाइनल प्रोडक्ट भी कस्टमर को डिस्पैच होने में डिले हो जाएगा, जिससे कि cost, जिससे कि costreduction में लॉजिस्टिक का एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। मान के चलिए कस्टमर को वो पार्ट इमीडिएटली चाहिए, अगर वो जे I T पे काम कर रहे हैं, जस्ट इन टाइम पे काम करते हैं, उनको इमीडिएटली चाहिए, और अगर वो फाइनल प्रोडक्ट हमारे यहाँ से फाइनल प्रोडक्ट कस्टमर तक डिलीवर नहीं होता तो उनका भी तो मैन पावर आइडल बैठेगा, उनका भी तो मशीन शट डाउन हो जाएगी, इसलिए और वो फिर वो हम पे पेनल्टी इम्पोज करेंगे क्योंकि उनका प्रोडक्शन होल्ड हो रहा है हमारी वजह से। इसलिए लॉजिस्टिक कस्टमर प्रोडक्ट की डिलीवरी में या फिर प्रोडक्ट हमारे पास आने में एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, जो कि लॉज जो कि एक costreduction का भी एक अच्छा मेथड होता है। चलिए इसके बाद हमारा नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं जो कि invest in tools and equipments. Manufacturing premises में टूल्स और इक्विपमेंट पे हमेशा ही इन्वेस्ट करते रहना चाहिए। मतलब एडवांस जो भी चीज़ें आ रही हैं, मशीन्स, अगर हमको उसकी ज़रूरत है, हमारी मशीन्स ऑब्सोलीट हो रही हैं, तो उसमें हमको इन्वेस्ट करते रहना चाहिए।
जो भी ऑब्सोलीट मशीन्स हैं या जो अनएक्सपेक्टेड डाउन टाइम रहता है या फिर जिनका मेंटेनेंस काफ़ी ज़्यादा रहता है, उन्हें इमीडिएटली रिप्लेस किया जाए। ऑब्सोलीट मशीन को यूज़ करने से प्रॉफिट से ज़्यादा तो लॉस होता है, क्योंकि हमारा मैन पावर आइडल होता है, डाउन टाइम इंक्रीज़ होता है, प्रोडक्शन हम सही से नहीं कर पाते और हमारे जॉब में एक्यूरेसी भी अचीव नहीं हो पाती और मशीन ऑपरेटर भी फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं, यार ये कैसी मशीन है, जब देखो हमेशा शट डाउन में रहती है, फिर वो प्रोडक्शन निकाल के नहीं दे पाता है। सुपरवाइज़र और जो इंजीनियर्स और मैनेजर्स का भी प्रेशर उस पर रहता है कि यार तुम्हारी प्रोडक्टिविटी ठीक नहीं है, तुम एफिशिएंटली काम नहीं करते हो, इसलिए ऑब्सोलीट मशीन्स को रिप्लेस करना है। जब भी न्यू मशीन लेनी हो, अगर हम कोई न्यू मशीन ले रहे हैं, ऑब्सोलीट मशीन को निकाल रहे हैं, तो कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जिन पे फोकस करना होता है, जो कि है प्रोडक्शन की स्पीड। मीन्स वो मशीन जो हम लेने वाले हैं या जो हम चेक कर रहे हैं उसकी प्रोडक्शन की स्पीड क्या है, वो पर मिनट में वो कितने प्रोडक्ट डेवलप कर रहे हैं और हमारी रिक्वायरमेंट क्या है। मतलब हम जैसे मान के चलिए हमारी रिक्वायरमेंट हंड्रेड पीसेस की है और मशीन अगर टू हंड्रेड पीसेस बना रही है, फिफ्टी पीसेस बना रही है पर मिनट में, तो फिर ये कैसे मैच होगा। फिफ्टी पीसेस बना रही तो डेफिनेटली वो हमको मैच नहीं हो पाएगा। टू हंड्रेड पीसेस बना रही तो दैट्स फाइन, लेकिन उसमें भी हमारा जो हमको प्रोडक्शन कैपेसिटी जो 200 पीसेस के अकॉर्डिंगली हमको डिस्पैच सेट करना पड़ेगा। तो एक ये चीज़ हो गई। फ्लेक्सिबिलिटी, मशीन कितनी फ्लेक्सिबल, मतलब कितने कितने टाइप के फ्लेक्स, कितने टाइप के प्रोडक्ट वो डेवलप कर सकती है, किस किस टाइप के टास्क एग्जीक्यूट कर सकती है, ये चीज़ चेक करना। प्रोडक्ट की क्वालिटी किस टाइप की आती है उससे, वो चेक करना। सबसे इंपॉर्टेंट है मटेरियल वेस्टेज, मटेरियल को कितना वेस्टेज कर रही है और कितना ज़्यादा मटेरियल को वो यूज़ कर रही है, कितना कम वेस्टेज हो रहा है वो देखना है, क्योंकि फैक्ट्री प्रेमिसेस में मटेरियल की cost बहुत ज़्यादा होती है। सबसे ज़्यादा ऑपरेशन ऑपरेशन manufacturing cost में सबसे ज़्यादा रॉ मटेरियल की cost ही होती है। Potential volume growth in the future, अगर हमको फ्यूचर में हमारे ग्रोथ होती है, जैसे हमने फर्स्ट में देखा प्रोडक्शन स्पीड, अगर 200 पीसेस बना रही है और अगर फ्यूचर में भी हमारी ग्रोथ होती है तो दैट्स फाइन, वो ठीक है, लेकिन अगर 50 पीसेस बना रही तो डेफिनेटली वो हमारे किसी काम की नहीं होगी। इसके बाद हमारा नेक्स्ट आता है introduce the preventive maintenance. Preventive maintenance हमने वीडियो बनाया है, आप चैनल पर जाके देख सकते हैं और आई बटन पे भी मैं उसका लिंक शेयर करूंगा। preventive maintenance या प्रेडिक्टिव मेंटेनेंस, ये दो टाइप के मेंटेनेंस है का सबसे मेजर एडवांस बेनिफिट यह होता है कि machine down time almost eliminate हो जाता है, तो रिपेयरिंग की वजह से, मीन्स रिपेयरिंग की वजह से machine down time almost eliminate हो जाता है मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी से। कभी भी मशीन फेलियर होने का वेट नहीं करना है, उससे पहले ही मशीन को मेंटेन करना है, मेंटेनेंस करता रहना है ताकि डाउन टाइम रिड्यूस किया जा सके, company प्रॉफिट इंक्रीज़ कर सके और प्लांट स्टॉप के टाइम पर ही preventive maintenance एग्जीक्यूट करना होता है। जैसे कई बार प्लांट मेंटेनेंस में जाता है, ओवरऑल मेंटेनेंस होता है, उसी टाइम हम अपनी मशीन्स को भी मेंटेन कर सकते हैं, या फिर कई बार प्रोडक्शन नहीं हो रहा है उस वजह उस टाइम पे हम अपनी मशीन्स को मेंटेनेंस कर सकते हैं ताकि एक ही शटडाउन में दोनों काम किए जा सके। जनरली preventive maintenance में जो टास्क होते हैं वो देखते हैं। Replacement of any consumer and spare parts, किसी मशीन से कंज्यूमर और स्पेयर स्पेयर पार्ट्स को निकालना, जैसे कि जो बेंच ग्राइंडर होता है उससे ग्राइंडर को रिप्लेस करना है।
लुब्रिकेट करना, मशीन और जो बियरिंग्स हैं उनको लुब्रिकेट करना, फिल्टर्स को निकालना, कंप्रेसर से फिल्टर्स को निकालना, इंजन से निकालना, चेंज ऑफ बियरिंग्स, बियरिंग को चेंज करना, टेक्निकल क्लीनिंग करना, monitoring of electrical panels with infrared cameras, infrared camera से इलेक्ट्रिकल पैनल्स को मॉनिटर करना, और जो रोटेटिंग equipments हैं उनसे अगर कोई एबनॉर्मेलिटी, एबनॉर्मल वाइब्रेशन आ रहा है तो उसको डिटेक्ट करना। ये कुछ हमारे preventive maintenance के पॉइंट्स हैं जिनको हम चेक करना होता है। इसके बाद हमारा lean practice. Lean practice manufacturing industry में वेस्ट रिडक्शन का सबसे बेस्ट वे है लीन मैन्युफैक्चरिंग, लीन मैन्युफैक्चरिंग करना, मतलब अपनी जो मैन्युफैक्चरिंग हम कर रहे हैं उसको अकॉर्डिंग टू लीन करना, उससे वेस्ट रिड्यूस होगा और वेस्ट रिड्यूस होगा तो डेफिनेटली cost भी रिड्यूस होगी ही। Six sigma, kaizen, J I T और मुदा, मुरा, मुरी, ये लीन manufacturing techniques के जिनका वे, जिनका यूज़ करके हम वेस्ट एलिमिनेट या रिड्यूस किया जाता है। मैन्युफैक्चरिंग के लिए एस ओ पीज़ डेवलप किए जाते हैं ताकि कॉम्प्लेक्स जॉब को भी बिना किसी डिफेक्ट के या डिफेक्ट फ्री प्रोडक्ट हम अपने कस्टमर को with quality product develop, sorry deliver कर सकें। अगर हम देखें कि इसके बाद है हमारा कट डाउन एनर्जी लॉसेस, ये हमारा नेक्स्ट पॉइंट है। कंपनीज में एनर्जी के बहुत सारे सोर्सेस होते हैं जैसे कि इलेक्ट्रिसिटी, स्टीम, फ्यूल और भी काफ़ी सारे सोर्सेस होते हैं। जितनी भी एनर्जी सोर्स हैं, चलने एनर्जी सोर्स से चलने वाले मशीन्स हैं या equipments हैं, उन सब के लीकेज बंद करना, टाइमली मेंटेनेंस करना ताकि एनर्जी कंजम्पशन जो हमारा रेटेड कैपेसिटी है उसको ब्रीच ना करे। इसके लिए काफ़ी सारे पॉइंट्स हैं, जैसे कि कंपनी में अगर कंप्रेसर यूज़ होता है और अगर उसका होस पाइप या वाल्व कहीं से लीकेज हो रहा है तो उसको लीकेज को बंद करना जिससे कि इलेक्ट्रिसिटी वेस्ट ना हो। जब ज़रूरत हो तभी एसी फ़ैन और पेडेस्टल फ़ैन और कूलर्स चलाएं, जैसे कि गर्मियों के टाइम पे चला सकते हैं, सर्दियों में इनको बंद किया जा सकता है। जब ज़रूरत ना हो तब ऑफिस की लाइट्स और प्रेमिसेस की लाइट्स को बंद कर दें। जैसे कई बार होता है जो ऑफिस की लाइट्स होती हैं वो चालू ही रहती हैं ऑलमोस्ट हमेशा ही, उनको लाइट को बंद कर सकते हैं। और जिस भी टाइम, जैसे ऑफिस में जिस भी टाइम हमको कंप्यूटर की ज़रूरत है यूज़ करना हो, उसी टाइम हम कंप्यूटर को चलाएं, हमेशा ही चालू नहीं छोड़ना चाहिए। इसके बाद है हमारा reduce material cost. Manufacturing cost में रॉ material cost एक बड़ा अमाउंट होता है। अगर हमारा जो हम मटेरियल यूज़ करने वाले हैं वो कॉस्टली है तो उसके जो अल्टरनेट मटेरियल है उस पर हम वर्कआउट कर सकते हैं। हाँ, क्या इस जैसे हमारा जो रॉ मटेरियल हम डिज़ाइन में है उसमें क्या-क्या प्रॉपर्टीज़ हैं, किस टाइप के जॉब की रिक्वायरमेंट है, उसका अल्टरनेट कौन सा मटेरियल हम उसको चूज़ कर सकते हैं जो कि हमको cost एफिशिएंट हो, उससे हमारी cost कम हो जाए। रॉ मटेरियल पर ऑपरेशन के टाइम वेस्टेज कम निकले, इस तरह से प्रोग्रामिंग की जा सकती है। जैसे अगर इसको हम एक एग्जांपल से समझें तो अगर हम कोई फैब्रिकेशन इंडस्ट्री की बात करें, इसमें एम एस शीट या प्लेट से as a raw material use की जाती है। मोस्टली एम एस शीट और रॉ मटेरियल ही यूज़ की जाती है।
और हम इसे प्लाज्मा पर कट करते हैं तो स्क्रैप ज़्यादा निकलता है, साथ ही प्रिसाइज कटिंग भी नहीं होती, टेपर कटिंग होती है। वहीं अगर हम प्लाज्मा की जगह अगर सीएनसी कटिंग चूज़ करें तो प्रिसाइज कटिंग भी होगी, साथ ही बर्निंग लॉस कम होगा और हमारा वेस्टेज भी कम निकलेगा। और हम जो हमारी प्लेट का साइज़ है, जो भी हमारे जो हमारे प्लेट का टुकड़ा है या फिर फुल लेंथ की प्लेट है, उस साइज़ के अकॉर्डिंग ही हमको प्रोग्रामिंग करना होता है, जिससे कि वेस्टेज कम से कम निकले और मैक्सिमम पार्ट्स हमारे निकल जाए। इसके बाद है हमारा review labour cost. Labour cost को रेगुलर बेसिस पे चेक किया जाना चाहिए ताकि ये हमारे एक्सपेक्टेशंस या जो हमने क्राइटेरिया सेट किया है उसको ब्रीच आउट नहीं करे। लेबर cost को कम करने के लिए जो हमारे ऐसे एम्प्लॉयज़ को हायर करना होता है जो मल्टीटास्किंग हो, जो आ, कई सारे काम कर सकते हैं, जैसे कि कोई ऐसा ऑपरेटर जो लेथ भी चला सकता है, फिर ड्रिल मशीन भी चला सकता है, चाहे वो पिलर ड्रिल हो या रेडियल ड्रिल मशीन हो, इस टाइप की मशीन चला सकते है, या मिलिंग मशीन भी चला सकते हैं। इस टाइप के मैन पावर्स को हायर करना है ताकि एक ही मैन पावर अगर जैसे अगर उसका लेथ पे काम नहीं है, वो लेथ का काम ख़त्म हो गया तो वो ड्रिलिंग भी कर सके, और ड्रिलिंग का काम नहीं तो फिर वो मिलिंग को भी ऑपरेट कर सके। इससे आइडल टाइम कम होगा और एम्प्लॉयज़ मल्टीटास्किंग भी कर सकते हैं और उनका मल्टी जगह पे मल्टी लोकेशंस पे यूज़ भी किया जा सकता है। मल्टीटास्किंग के साथ साथ वो प्रोडक्टिव भी हो और एज वेल एज एफिशिएंट भी होना चाहिए। लेबर आइडल टाइम रिड्यूस करने के लिए मशीन्स या प्रोडक्शन कंटिन्यूस और स्मूथ फ्लो में रन होना चाहिए। इसके बाद है हमारा promoteimprovement. कंपनीज में हमेशा ही इम्प्रूवमेंट किया जाना चाहिए, चाहे वो इम्प्रूवमेंट एक छोटा सा स्टेप ही क्यों ना हो, लेकिन उसको एग्जीक्यूट करना चाहिए, चाहे वो एग्जिस्टिंग प्रोसेस में हो, ऑपरेशन में हो, प्रोडक्ट में हो या किसी भी तरह से हो। बस ध्यान रखने वाली ये चीज़ है कि जो हमारा प्रोडक्ट है वो इजी वे में इजी वे में डेवलप हो जाए, मीन्स इजी वे में प्रोडक्शन हो और उसकी क्वालिटी और फंक्शनैलिटी पर कस्टमर उसकी प्रोडक्ट सॉरी क्वालिटी और फंक्शनैलिटी पर उसका कोई भी असर ना हो और उसका अप्रूवल हम कस्टमर से भी ले सकते हैं। और इसके लिए के पी आईज़ का यूज़ किया जाता है, जो इंडिविजुअल कंपनीज़ के के पी आईज़ होते हैं, की परफॉर्मेंस इंडिकेटर, कि किसने कितने के पी आईज़ किए, क्या क्या सजेशंस आए, उन सजेशंस का प्रोडक्शन पे, प्रोडक्ट पे और मैन्युफैक्चरिंग पे क्या क्या अफेक्ट हुआ है, किस तरह से इसकी cost रिड्यूस हुई है, ये भी किया जा सकता है। इसके बाद है हमारा involve your staff in the life of the company. Means company के स्टाफ और टीम मेंबर्स को company के गोल और विज़न का पता होना चाहिए, ताकि तभी स्टाफ और उस गोल को अचीव करने के लिए काम करेंगे और मोटिवेट भी होंगे। प्रोसेस में कहाँ वेस्ट हो रहा है या प्रोडक्ट में डिफेक्ट किस वजह से आ रहा है, ये लाइन वर्कर्स और स्टाफ से अच्छा कोई नहीं बता सकता, क्योंकि 24/7 वही वहाँ पर उस प्रोडक्ट के पास अवेलेबल है, लाइन के पास अवेलेबल रहते हैं। इसके साथ ही इसके लिए क्या रेमेडी है, क्या हम स्टेप लें जिससे कि ये डिफेक्ट ना आए और प्रोसेस हमारी कंटिन्यूस स्पीड फ्लो में चले, ये लाइन वर्कर्स और स्टाफ इजीली बता सकते हैं।
किसी भी इम्प्रूवमेंट के लिए ज़रूरी नहीं कि कोई बड़ा इन्वेस्टमेंट ही किया जाए, कई बार म्यूचुअल डिस्कशन से भी सॉल्यूशन निकाले जा सकते हैं। एक एग्जांपल देखते हैं जो कि मैंने कई जगह पे सुना है, मैंने कहीं ये चीज़ एग्जांपल पढ़ा नहीं लेकिन काफ़ी सुना है, इसलिए मैं यहाँ पे बताता हूँ। एक शॉप Manufacturing company है जिसमें काफ़ी सारे पैकेट्स एम्प्टी चले जाते हैं, जिनकी कंप्लेंट कस्टमर से आती है, जो एंड कस्टमर है उनके थ्रू आती है। अब काफ़ी सारे इंजीनियर्स और मैनेजर्स ने ब्रेन स्टॉर्मिंग किया और सॉल्यूशंस निकाले भी, लेकिन वो उतने इफेक्टिव नहीं थे जिनसे कि ये जो हमारे company का प्रॉब्लम था, जो एम्प्टी पैकेट जा रहे थे वो दूर हो सके, और जो cost एफिश सॉरी जो जो सॉल्यूशंस इफेक्टिव थे वो काफ़ी ज़्यादा हाई कॉस्टली थे, जिनको कि एग्जीक्यूट नहीं कर पा रही थी company. फिर एक लाइन वर्कर जो वहीं पे प्लेस था, जहाँ पे जहाँ से एम्प्टी पैकेट जो सोप था वो पैक होता था और वहीं से एम्प्टी पैकेट जाते थे, उसने अपना एक सजेशन दिया कि सर यहाँ पे एक हाई स्पीड फ़ैन लगा दीजिए, जो भी एम्प्टी पैकेट होगा वो डेफिनेटली हाई स्पीड फ़ैन रहेगा तो हवा से उड़ जाएगा वहाँ से और कस्टमर को जो एम्प्टी पैकेट है वो भी नहीं मिलेगा और कंप्लेंट्स भी ख़त्म हो जाएंगी। तो इससे ये हम कह सकते हैं कि जो सजेशंस हैं वो कहीं से भी आ सकता है और हमको वो मानना है और वो इम्प्लीमेंट करके देखना है और वो डेफिनेटली इम्प्रूव कर देंगे, क्योंकि लाइन वर्कर्स जितना प्रोडक्ट और प्रोसेस के बारे में बता सकते हैं उतना मैनेजर्स वो भी नहीं बता सकते हैं, क्योंकि वो वहीं पे काम कर रहे हैं, वहीं पे वो रहते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, इसी के साथ आज के वीडियो को ख़त्म करते हैं। आज का वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं, और मुझे उम्मीद है आपने costreductionmethods के बारे में काफ़ी कुछ जाना होगा और आप इम्प्लीमेंट भी करेंगे इसको। हमने फैब्रिकेशन, प्रोडक्शन, क्वालिटी पे काफ़ी सारे वीडियोस बनाए हैं, आप चैनल पे जाके देख सकते हैं, और मैं डिस्क्रिप्शन में भी काफ़ी सारे वीडियोस का लिंक शेयर करूंगा। Thank you friends, thanks for watching.